28 साल के एक डेफ कलाकार ने प्रधानमंत्री मोदी से मिलने का सपना देखा था। उसका सपना वास्तव में 23 जुलाई 2022 को पूरा हुआ, जब उसे आखिरकार प्रधानमंत्री से मिलने का मौका मिला। उसने Assam के मुख्यमंत्री Himanta Biswa Sarma के साथ प्रधानमंत्री मोदी से मुलाकात की। मैं आपको बताता हूँ, कुछ महीने पहले 28 वर्षीय डेफ कलाकार अभिजीत गोटानी और उसकी माँ मुख्यमंत्री Himanta Biswa Sarma से मिलने और उन्हें एक Painting पेश करने के लिए Assam के Silchar से Guwahati गए थे। डेफ कलाकार द्वारा की गई Painting से मुख्यमंत्री अत्यधिक प्रभावित हुए। अभिजीत ने प्रधानमंत्री से मिलने की इच्छा जताई। मुख्यमंत्री ने विनम्रता से उसकी बात सुनी और अभिजीत के जाने के बाद उन्होंने प्रधानमंत्री कार्यालय को एक पत्र लिखा। पत्र में उन्होंने कहा कि एक 28 वर्षीय अभिजीत एक अद्भुत डेफ व्यक्ति है और प्रधानमंत्री से मिलना चाहता है। प्रधानमंत्री कार्यालय ने अपॉइंटमेंट के साथ जवाब दिया। अभिजीत खुश था। अपॉइंटमेंट 23 जुलाई 2022 को निर्धारित की गई थी। अभिजीत अपनी मां के साथ दिल्ली पहुंचा और मुख्यमंत्री शर्मा भी दिल्ली पहुंचे। प्रधानमंत्री मोदी को असल जिंदगी में अपने सामने खड़ा देखकर अभिजीत अभिभूत हो गया। अभिजीत ने प्रधानमंत्री मोदी को एक खास Painting भेंट दी, जो उन्हें बेहद पसंद आई। Painting में प्रधानमंत्री के बचपन को प्रदर्शित करने वाली तस्वीरों, यूएनजीए में बोलते हुए प्रधानमंत्री और कई अन्य खूबसूरत पोज देते तस्वीरों की एक श्रृंखला थी। Painting देखकर प्रधानमंत्री मोदी ने अभिजीत की पीठ थपथपाई, जिससे वह खुश हो गया। अभिजीत ने सांकेतिक भाषा में कहा, जिसका अनुवाद उसकी मां ने किया, मेरा हमेशा से प्रधानमंत्री मोदी से मिलने का सपना था और आज मेरा सपना पूरा हो गया है। मैं हर दिन टीवी पर प्रधानमंत्री मोदी को देखता हूँ और उनसे मिलना चाहता था और आखिरकार आज मैं उनसे व्यक्तिगत रूप से मिला। वह बहुत ही नरम दिल और सरल इंसान है और मैं उनसे मिलकर बहुत खुश हूँ।
अभिजीत की मां ने कहा, जब प्रधानमंत्री ने उसकी पीठ थपथपाई तो मैंने उसके दिल में खुशी देखी और उसे महसूस किया। वह बेहद खुश था। प्रधानमंत्री मोदी कुशल और प्रतिभाशाली युवाओं को प्रेरित करने के लिए जाने जाते हैं, जो फिर बड़ी ऊंचाइयों को हासिल करते हैं। मुझे यकीन है कि यह मेरे बेटे को और बेहतर करने के लिए प्रेरित करेगा।